अस्सलाम वालेकुम जी, welcome है आप सबका Reda food factory YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज ही मैं आप लोगों को शादियों वाला degi korma chicken korma बनाना सिखाऊंगी। घर पे एक स्पेशल मसाला तैयार करेंगे जिससे बिल्कुल परफेक्ट degi chicken korma तैयार होगा। बगैर टाइम वेस्ट के जी रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी मैंने एक खुले साइज़ की कढ़ाई ली है, आप पतीला भी ले सकते हैं। इसके अंदर ऐड करेंगे एक कप ऑयल यानी कि तेल। आप इसकी जगह पे घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मक्खन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो है बस डाल दें। <laughs> तो अब जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो आपने इसके अंदर प्याज ऐड करनी है। प्याज मैंने लिए दो बड़े साइज़ के। सारे INGREDIENTS मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप जहाँ वहाँ जहाँ के नोट कर लीजिएगा, ठीक है। प्याज डालते ही आपने फ्लेम को कर देना है तेज़, यानी कि हाई फ्लेम पे अब प्याज को फ्राई होने देना है। जब प्याज थोड़ी सी नरम हो जाएगी ना तो फिर आपने मुसलसल चमचा हिलाते हुए इसे इतना फ्राई करना है कि ये गोल्डन ब्राउन हो जाए और चमचा हिलाना बंद नहीं करना। मुसलसल मिक्स करते जाएँ। सात से आठ मिनट के लिए आपने इसको फ्राई करना है। तो ये कुछ इस तरह हो जाएगा, ये इस तरह से लाइट ब्राउन हो जाएगा। तो फ़ौरन से आपने इसमें चिकन डालना है। चिकन मैंने लिया है एक किलो। चिकन को बहुत अच्छे से धो के आपने इसमें डालना है। अब यहाँ पे सबसे मेन बात सुने कि आपने प्याज को लाइट ब्राउन करके चिकन डालना है। अगर फुल आप डार्क प्याज कर लेंगे ना तो जो korma होता है ना वो कड़वा बनेगा। आपने बिल्कुल लाइट रखना है जैसे आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। अब बस आपने जी चिकन को इतना फ्राई करना है कि इसका कलर जो पिंक है ना वो वाइट हो जाए और चिकन जो है ना ज़रा अच्छे से इसमें फ्राई हो जाए। साथ ही जी अब जो अगले इंग्रेडिएंट है वो नोट कर लें। यहाँ पे मैंने लिए पांच छोटे साइज़ के टमाटर थे मेरे पास। अगर आपके पास बड़े टमाटर हैं तो आपने तीन बड़े टमाटर लेने हैं। यहाँ पे लहसुन है दस से बारह जवे, अदरक के कुछ इतने क्यूब लिए हैं मैंने पाँच से छः, और हरी मिर्चें थी तीन अदद जिसको मैंने कट लगा के रखा हुआ है। ये चारों चीज़ों को एक गिलास पानी के साथ आपने ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेना है। चटनी नहीं बनानी, <laughs> इसके अंदर नमक मिर्च नहीं डालनी, बस ग्राइंड कर लेना है। अब जी आपने ये जो है ना मिक्सचर ये फ़ौरन से इसमें डाल देना है चिकन में, और याद रखिएगा चिकन वाइट करने के बाद ये मिक्सचर डालना है। और अब इसमें एक कप दही डाल देंगे, साथ ही सब कुछ डाल देना है। दही मैंने फेंट के डाला है। और जी मसालों में तीन मसाले हैं, नमक, लाल मिर्च, हल्दी जो हर घर में होती है। इन तीनों को आपने एक एक चम्मच लेना है, यानी कि छोटी चम्मच जो होती है ना वो एक एक चाय का चम्मच ऐड होगी। और ये आए मसाले, और मैंने बनाया यहाँ पे स्लोमो। <laughs> मैंने कहा थोड़ा स्लोमो बना लूँ ताकि ज़रा अच्छा लगे। और जी बस आपने सब मसाले डाल देने हैं और अब इसको कर देना है अच्छे से मिक्स मिक्स मिक्स। <laughs> तो ज़रूरी नहीं है आपके पास नॉन स्टिक बर्तन हो, आप दूसरे पतीले में भी बना सकते हैं, ठीक है ना। मैंने भी अभी आके नॉन स्टिक बर्तन ख़रीदे, जब मेरी पुरानी वीडियोस आप देखेंगे ना तब मेरे पास नहीं थे। <laughs> तो बस अब आपने इसको ढक्कन से कवर कर देना है और अब आपने इसको पकने देना है बीस मिनट के लिए।
यहाँ पे मैं थोड़ा सा थक गई थी इसलिए ब्रेक ले ली। 20 मिनट के लिए आपने इसको दरमियानी आंच पे पकने देना है ताकि चिकन गल जाए, और इतनी फ्लेम होनी चाहिए, तेज़ नहीं रखनी है आपने, ठीक है ना। अब पकने दें इसको, बस पकने दें। <laughs> अब यहाँ पे पकते 20 मिनट हो गए हैं तो मैंने इसका ढक्कन हटाया है। माशाल्लाह से पूरे घर में खुशबुएँ थी, इतनी ज़बरदस्त खुशबू आती है ना, हालांकि अभी सिर्फ बेसिक सी चीज़ें हमने इसमें ऐड की थी। अब आपने क्या करना है, फ्लेम को दोबारा से हाई कर देना है और इसकी इतने अच्छे से बुनाई करनी है ना कि देख के दिल खुश हो जाए। मतलब कि इसके अंदर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ना वो सारा खुश्क करना है। वीडियो की स्पीड मैंने तो तेज़ की हुई है, लेकिन यहाँ पे मुझे अच्छे खासे टाइम लगा था, 10 मिनट तो लगे ही थे। और वीडियो की स्पीड मैं इसलिए तेज़ कर देती हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, आप लोगों का टाइम ज़ाया ना हो। बस जी, अब इसकी बहुत अच्छे से मैंने बुनाई कर ली है। पास से मैंने कहा आपको थोड़ा दिखा दूँ, इसकी चेक करें कितनी दानेदार ग्रेवी बन के तैयार हुई है। ऑयल इसका अलहदा हो गया, चिकन कह रहा है बस मुझ में और मसाले डाल दो। <laughs> तो बस मसालों की तरफ आते हैं। मेन मसाला तैयार करेंगे जिसके लिए मैंने सब चीज़ें ली हैं। 2 टेबल स्पून कोरिएंडर यानी कि साबुत सूखा धनिया, 2 टीस्पून 2 चाय का चम्मच ज़ीरा, 1 टीस्पून साबुत काली मिर्च यानी कि 1 चाय का चम्मच काली मिर्च, 7 से 8 लौंग और 2 अदद दालचीनी की स्टिक ली थी जिसको मैंने ऐसे तोड़ के रखा है ताकि ग्राइंड आसानी से हो जाए यानी मिक्सी में मिक्स हो जाए। एक बड़ी इलायची, काली इलायची, 3 हरी इलायची, ठीक है ना। मिक्सी में डाल के इसको दरदरा सा पीस लेना है, ये कुछ इस तरह से पीसना है, आप देख सकते हैं, मैं आपको करीब से दिखाती हूँ। इसको आपने बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं करना, ज़रा दरदरा सा रखना है, ठीक है ना। तो अब इसके अंदर जाएगी 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, ये टेबल स्पून थी इसलिए मैंने जो है ना हाफ रखी है। 1 टीस्पून इसमें चिली फ्लेक्स दादर मिर्च ऐड होगी। korma मसाला किसी भी ब्रांड का ले लें, मैं नेशनल का यूज़ कर रही हूँ। 2 टेबल स्पून ये इसके अंदर ऐड होगा, ठीक है ना। korma मसाला डालने से इसमें मज़ीद अच्छा टेस्ट आ जाता है, तो आप कोई से भी ब्रांड का डाल सकते हैं। अब ये 2 चम्मच मैंने korma मसाला डाल दिया। अब इसको आपने कर लेना है अच्छे से मिक्स। ये वो मसाला था जिससे Deg वाले डालते हैं तो उनमें उसमें टेस्ट आता है। तो मैंने बिल्कुल आपको एग्जैक्ट रेसिपी शेयर कर रही हूँ और आसानी से, ताकि हर कोई बना सके। अब जी फिर आए मसाले और फिर मसालों को डाल लेंगे। और जी यहाँ पे भी मैंने स्लोमो बना दिया है <laughs> मुझे बड़ा अच्छा लगता है मसालों का स्लोमो बनाना। और अब ये पूरा मसाला जितना भी तैयार होगा सारा डाल देना है, ठीक है। अब आपने जी इस पॉइंट पे इसको मिक्स कर देना है। एक बात का ख्याल रखिएगा, अभी पानी बिल्कुल भी नहीं डालना, आपने बस भुनाई करते जाना है। मसाले डाल के इसकी 2 से 3 मिनट मज़ीद भुनाई करेंगे ताकि मसाले भी इसमें रच बस जाएं। <laughs> तो यहाँ पे 4 अदद मैंने हरी मिर्चें ली हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं, और फ्रेश धनिया लिया थोड़ा सा, और ये डाल के भी आपने इसको बहुत अच्छे से 1 मिनट के लिए मिक्स कर लेना है। और फ्लेम इस प्रोसेस में सारा टाइम जो है ना हाई रहनी चाहिए। अब जब अच्छे से ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो अब जितनी ग्रेवी आपने रखनी है उतना पानी डाल दें। हम ज़रा थोड़ी गाढ़ी जो है ना ग्रेवी रखेंगे क्योंकि korma है, हमने शोरबा नहीं बनाना। अब ये आपकी मर्ज़ी है कि आपने ज़्यादा रखनी है कम, मैं इसकी इतनी थिक ग्रेवी रखूँगी। अब जब ग्रेवी पानी की और पक जाए, मतलब पानी डालने के बाद मज़ीद पक जाए, तो आपने इसको फ्लेम को ऑफ़ करना है और इसे ढक्कन से कवर कर देना है। ढक्कन से कवर करने के बाद 5 मिनट बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया जी, माशाल्लाह जी वाह वाह हो गई हर तरफ खुशबुएँ तो इतनी ज़बरदस्त ना कि मैं आपको क्या बताऊँ।
अब आप चेक कीजिए ऑयल सेपरेट हो गया। इस पॉइंट पे एक मेन बात बता दूँ, कुछ लोगों ने इतना ऑयल डाल दिया। अच्छा मैं एक बात बता दूँ, दो बार मैं ट्राई कर चुकी हूँ, ऑयल कम डाल के बनाया था और कुछ मसाले ऐसे मैंने बनाए थे कि वो जो है ना टेस्ट नहीं आया। फिर मैंने अब आपके साथ ऑथेंटिक रेसिपी शेयर की है, इसमें ऑयल ज़्यादा ही डलेगा। इस पॉइंट पे आप ऑयल निकाल लीजिए, फिर किसी हांडी में डाल लीजिए। जो हमारा देसी तरीका होता है, हम बाद में ऑयल निकाल के रख लेते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए, मैं कहूँगी कि हर तरफ वाह वाह हो जाएगी, तारीफ़ों की जो है ना हर तरफ जो भी। <laughs> लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।